बिसमिल्हाहरम रहीम असलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कद्दू की रेस्पी पंकिन भी कहते हैं से आप लोग रेस्पी को जरूर ट्राइ करना काफी तरीक से बने के त्यार होती है मैंने इस तरीके से बनाई थी बहुत मज़िदार बनी थी तो आप कर लोगी अगर आपके पास कर सकती हैं बहुत मसज़ार लगती है यह तो इस तरहां से देखें मैं विगुल चंक्स में काट रही हूं केरी को केरी भी आज कल वह सीजन में हैं तो आप लोग भी ज़रूर इसका इसे काफी बेनिफिट्स हैं सारी वेजिटेबिल्स को मैंने करके निकाल लिया था इसको हम करेंगे कुक तो मैंने पेन में लिया है आदा कप ऑईल करने के बाद इसमें मैट कर रही हूं पारिक स्लाइस की हुए एक बड़े साइस की प्यास को अच्छी तरह हम इसमें ब्राउन कर लेंगे लाइट ब्राउन करना है कलर चेंज नहीं कर कर दिया था लसन एक करने के बाद इसमें मैंट कर." खरोंगी. तो और ने कि माट्र करने के छोड़ा सुखा सुखा बनता है हुआ के 9g केरि करने के बार मैंने वे डाली हरी म्र्चे 2 बारी कटी हुई अब इसमें डालूँगी कद्दू इसमें अट करेंगे नमग नमग हजब आएगा भी आपकर सकते हैं मैंने हाफ टेस्ट पूरी स्पूरी स्मिलाल मीडचे पिसी हुई और हल्दी जदा मसाले सबसी में मज़ा नहीं देते तो मेरे इन ही मसालों से बहुत मज़ेगी पन के त देखें इस तरह से मैं इसके अंदर मिक्स कर रही हूं अच्छी तरह से इसको थोड़ा सा पका लेंगे इसको लो मीडियम पे इसको पका के त्यार करना है यह ज़िए के साथ ही फहुत मज़े का लगता है आप चाहें तो एक हुछ अपाति के साथ भीखा सकते हैं और के इसको फॉलो करेंगे तो आपको भी बहुत मज़े की दिवर नहीं लगेगी इसमें डाल रही हूं अब हाफ कप जितना पानी वैसे इसमें पानी की जरूरा नहीं होती लेकिन मैं इसमे थोड़ा सा डाल रही हूं ताकि अच्छी तरह से गल चाहें है उसको ढखके पकाएं इसमें अब करने के बाद इसको हम डिश आउट करेंगे एंजुए करेंगे आप लोग गरम-गरम चापाती के साथ खाना पसंद करते हैं तो जरूर इसको आपको इस पी को ट्राय करना सोभी वर्ड्स आपको मेरे राइस पीस अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्स्रा कि आपको ये रेस्पी कैसी लगती है फिर लोट कर आऊंगी मजदार नई रेस्पी के साथ रेस्पी देखने का शुक्रिया अलाहाफेश कि आपको ये लुट करेंस।